गुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, दासी आप जी के चरणों में विचार रूप में आशीर्वाद लेने जा रही है। अगर कोई गलती हो जाए तो आप जी क्षमा करना। साध संगत जी, ये जो story दासी रखने जा रही है, इस story में यही समझाया गया है कि हमें मेहनत के साथ पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। कहते हैं भगवान गौतम बुद्ध एक बार अपने शिष्यों के साथ किसी गांव में उपदेश देने जा रहे थे। गांव पहुंचने से पहले रास्ते में उन लोगों को जगह-जगह बहुत सारे गड्ढे खुदे हुए दिखाई दिए। महात्मा बुद्ध का एक शिष्य इन गड्ढों को देखकर सोचने लगा कि इनका रहस्य क्या है। उसने अपने गुरु गौतम बुद्ध जी से पूछा कि आप ये बताएं, कृपा करके आप हमें ये इन गड्ढों का रहस्य बताइए। एक साथ इतने सारे गड्ढे किसने और क्यों खोदे हैं? गौतम बुद्ध ने शिष्य को जवाब दिया कि किसी व्यक्ति ने पानी की खोज में इतने सारे गड्ढे खोदे हैं। अगर वह पेशेंस रखकर एक ही जगह पर गड्ढा खोदता तो उसे पानी अवश्य मिल जाता, लेकिन वह थोड़ी देर गड्ढा खोदता और पानी ना मिलने पर दूसरी जगह गड्ढा खोदना शुरू कर देता। इस कारण उसे कहीं भी पानी नहीं मिला। भगवान गौतम बुद्ध ने शिष्यों को समझाया कि अगर कोई व्यक्ति किसी काम में सफल होना चाहता है तो उसे कड़ी मेहनत करनी होती है, लेकिन कड़ी मेहनत के साथ ही उसे पेशेंस रखना भी बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी लंबे समय तक मेहनत करने के बाद ही सफलता मिल पाती है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को पेशेंस बनाए रखना चाहिए, वरना सफलता नहीं मिल पाती है। जैसे अक्सर कई महात्मा कह देते हैं कि हम तो सिमरन में बैठते हैं लेकिन हमारा ध्यान ही नहीं लगता है। तो सतगुरु हमें समझाते हैं कि करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, कि अभ्यास करने से एक ना एक दिन सिमरन में जरूर ध्यान लगने लगेगा। इसलिए हम सिमरन करते चले जाएं, हम पेशेंस रखें, अपने मन को सतगुरु के चरणों में एकाग्र करने की कोशिश करें, ध्यान को लगाने की कोशिश करें। एक ना एक दिन जरूर हमारा ध्यान सतगुरु निरंकार में लग जाएगा। साध संगत जी, दासी आप जी के चरणों में जो हमारे परम पूजनीय महात्मा इंद्रजीत शर्मा जी बहुत ही फेमस महात्मा हैं, ये उनकी धर्म पत्नी बहन सविता शर्मा जी के विचार आप जी के चरणों में दासी रखने जा रही है कि किस तरह उन्होंने हमने, हमें अपने जीवन की घटना बताई है। कहते हैं, मानव जीवन में निखार केवल सुंदर कपड़े या गहने पहनने से नहीं आता, बल्कि यह निखार तब आता है जब संतों भक्तों का आगमन हमारी जिंदगी में होता है। जब सतगुरु की सिखलाई मिलती है तभी जीवन जीवन बनता है और इसमें चार चांद लगते हैं। पक्के संतों महापुरुषों का संग इतना प्रभावशाली होता है कि सहज में ही जिज्ञासु का नाता इस निरंकार प्रभु से जुड़ जाता है और सहज में ही उसे आनंद की अवस्था प्राप्त हो जाती है। ऐसी अवस्था में भगत परमात्मा के साथ एकमिक होने वाली अवस्था को प्राप्त कर लेता है। जिंदगी में कई बार भगत को भी अहंकार आ जाता है और उससे जाने अनजाने में गुरु के वचनों की अवहेलना हो जाती है। हमारे जीवन में भी ऐसा हुआ और हमसे भी बहुत सी भूलें व अवज्ञाएं हुई, फिर भी बख्शनहार सतगुरु ने कृपा कर बख्श दिया और अपने चरणों से सदा जोड़े रखा। लेकिन एक अवज्ञा ऐसी है जो हम अभी भी नहीं भूल पा रहे हैं, जिसके कारण हम ना जाने कितनी तकलीफों व दुखों से गुजरे और हमारी भूलों के कारण साथ में बच्चों ने भी परेशानी उठाई। ये विचार बहन सविता शर्मा जी बता रहे हैं। कहने लगे, ये बात बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के समय की है। तब हम बाजपुर नैनीताल में रहते थे। सन 1976 1977 के दौरान तीन अलग-अलग अवसरों पर बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज ने कहा, शर्मा जी आप दिल्ली आ जाओ। दासी के पति इंद्रजीत शर्मा जी को बुलाया कि आप दिल्ली आ जाओ। उधर भाई साहब गुरदयाल सिंह जी भी बार बार समझाते थे कि शर्मा जी सतगुरु के करीब रहना बहुत मुश्किल है। जो सतगुरु के निकट रहते हैं वो गुरमत की राह में मरे मिटे हुए होते हैं, न उनको सुनाई देता है न दिखाई देता है। इसलिए साकार से दूरी बनाकर मिशन की सेवा करने में ही भलाई है। इस बात से एक बात याद आई कि जब भगवान श्री राम जी गुरु वशिष्ठ जी के आश्रम में शिक्षा लेने के लिए गए तो कहा कि आश्रम में बहुत सारे शिष्य हैं, पर आप इस आश्रम में मैं जो कहूँ वो करना और मैं जो करूँ वो मत करना।
रा-, श्री रामचरितमानस में भी आता है, गुर ग्रह गए पड़न रघुराई, अल्प काल विद्या सब आई। भगवान श्री राम जी ने भी गुरु के वचनों का हूबहू पालन किया, इसलिए उन्होंने थोड़े समय में ही सारी विद्याएं हासिल कर ली। समय बीतता गया, हालात ऐसे बने कि हमें बाजपुर से करतारपुर पंजाब में जाना पड़ा। वहाँ ससुराल थी। माता पिता ने भी कई बार बुलाया, लेकिन निरंकार सतगुरु को तो कुछ और ही मंजूर था। उस समय बहुत गरीबी थी। जीवन का गुजारा करने के लिए शर्मा जी डबल रोटियां बेचा करते थे। मार्च 1980 में माता पिता मुझे तीनों बच्चों सहित मेरे भाई के पास मालवीय नगर दिल्ली में छोड़कर मेरे भाई से कहने लगे, इनका यहीं पर कोई बिजनेस शुरू करवा दो। कुछ दिनों बाद शर्मा जी भी दिल्ली आ गए। मालवीय नगर में माता कौशल्या मोदी जी का साथ मिला। उन्होंने शर्मा जी और हम सभी को नैतिक शक्ति दी। अपने सारे सुख के साधन छोड़कर साकेत आना हुआ। उबली दाल खाकर भी इस निरंकार प्रभु के साथ टिके रहना और गुरमत के रास्ते पर चलना, यह उनकी ही कृपा से हुआ। संडे को निरंकारी कॉलोनी दिल्ली की संगतें भी वही कराते थे। उनको हमारी सारी बातों का पता था। एक दिन माता कौशल्या जी शर्मा जी को बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के चरणों में ले गई। जैसे ही कमरे में गए तो देखा कि बाबा जी दूसरी तरफ मुंह करके लेटे हुए थे। माता कौशल्या जी ने कहा, बाबा जी शर्मा जी बाजपुर वाले आए हैं। तो बाबा जी ने कहा, पक्के पैरी आया है कि कच्चे पैरी? शर्मा जी की आंखों से आंसू आ गए और हाथ जोड़कर कहने लगे, बाबा जी गुरसिख के पैर तो कच्चे ही होते हैं, गुरु के द्वारा पक्के होते हैं। बाबा जी ने कहा, कितने यत्न करके बुलाया है, जाओ साकेत में डेरे लगाओ। sampuran avtar vani के शब्द में एक लाइन आती है, भूल भुलेखे भी जे भुले सा इसदा सुख जांदा है। महापुरुष तो हमेशा समझाने का ही प्रयास करते हैं कि गुरु के वचनों को हूँ बहु माने, जैसे का तैसा माने। यहाँ तक कि Satguru mata Sudiksha जी महाराज ने भी कह दिया, जो भी सुख चाहिए साथ वाले गुरसिख के चरणों में सिर रखकर मांग लो, जो भी मांगोगे वह पूरा होगा। कहते भी हैं, संतों की हस्ती इस जलती हुई दुनिया में हरे भरे पेड़ की तरह है, जिसके साए में बैठकर सबको ठंडक मिलती है। इसी तरह एक बार संत निरंकारी कॉलोनी में सत्संग करने का मौका मिला।
तो भगत कोटूमल जी के पास जाने का अवसर बना। हम दोनों पति पत्नी को कहने लगे कि आपको कैसे अंदाजा हुआ कि ये आपके मन की आवाज़ है या आत्मा की आवाज़ है। भगत जी कहने लगे, एक लाइन में बताओ। कुछ जवाब नहीं सूझा तो माता रूपवंती जी जो पास बैठे हुए थे कहने लगे, शर्मा जी आप भगत जी से ही पूछ लो। शर्मा जी सीधी सी बात है। आगे से भगत जी से जब पूछा गया तो भगत कोटूमल जी कहने लगे, शर्मा जी सीधी सी बात है, जब आपकी आवाज़ गुरु की आवाज़ से नहीं मिले तो समझो कि ये आवाज़ आपके मन की आवाज़ है, और जब आपकी आवाज़ गुरु की आवाज़ से मिलने लगे तो समझना कि ये गुरु की आवाज़ है। एक बार डेरा बस्सी पंजाब जाने का मौका मिला, आंखों में आंसू लिए एक महात्मा मांग कर रहे थे, यह अहंकार बहुत तंग करता है, कृपा करो इस अहंकार से बचाओ। फिर एहसास हुआ कि अहंकार गुरमत की मर्यादाओं में रहकर गुरमत अपनाने से ही नियंत्रण में आता है। जीवन में भक्ति की मर्यादाएं अपनाना जरूरी है। कहते हैं जीवन में प्रयास हमेशा कीजिए, लक्ष्य मिले या अनुभव, दोनों ही कीमती हैं। इस ईश्वर के आगे यही प्रार्थनाएं, यही याचनाएं करते हैं, यह दयालु है, बचा लेगा, जगत जलंदा रख ले प्रभु अपनी कृपा धार। आज जिंदगी के उन पहलुओं को छुआ जो अभी तक प्रकट नहीं थे। गुरु का वचन ही शिष्य के जीवन का बल है। कृपा करो जो भी जिंदगी में घटित हुआ है उससे सिखलाई लेकर जीवन की आगे की यात्रा गुरुमत में रहकर सुखपूर्वक व्यतीत करते चले जाएं, तय करते रहें। साध संगत जी, कितना सुंदर बहन जी ने हमें अपने विचारों द्वारा समझाया है कि हमने हमेशा गुरु की मत के अनुसार ही चलना है। कह, कहते भी हैं, मन मत डुबोए गुरु मत तारे। जो गुरु की मत के अनुसार चलता है उसका जीवन आनंद से व्यतीत होता है, और जो अपने मन की मत से चलता है वो जीवन में ठोकरें ही खाता चला जाता है, उसे कदम कदम पर ठोकरें ही मिलती हैं। तभी तो कहा है, मन मत डुबोए गुरु मत तारे, तू चलना मेरे मन गुरु के सहारे। जहाँ मन की मानी वहीं धोखा खाया, सही रास्ता तो गुरु ने दिखाया।
रास्ता सही तो गुरु ही दिखाता है, लेकिन हम उस पर हूँ बहु चल चल पड़े, हम किंतु परंतु ना करें। जो भी गुरु हमें कहते हैं हम उस वचन की पालना करें, उस आज्ञा को माने, सत वचन करके हम उस वचन को मानते चले जाएं, तो हमारे जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं आएगी। दासी को भी आशीर्वाद देना कि परिवार से ही दासी इन वचनों पर अमल कमाए और सेवा सिमरन सत्संग के रंग में रंगी रहे और आप संतों का भी आशीर्वाद लेती रहे। सतगुरु निरंकार की कृपा से ही साध संगत वहाँ मिली है। सतगुरु निरंकार दातार का हर पल दासी कोटिन कोटिन बार शुक्राना करती है कि सच्चे पातशाह जे तू ना फड़दा बांह असां रुल जाना सी, फिर किधरे न मिलदी थां असां रुल जाना सी। कि अगर आज आज आप हमारी बाजू ना पकड़ते तो हमने तो दुनिया की ठोकरों ठोकरें ही खाते रहना था, फिर हमें कोई बचाने वाला भी ना मिलता। लेकिन आप जी ने हम पर बहुत बड़ा उपकार किया है, हम इस उपकार को कभी भी भुला नहीं सकते। उपकार किया जो सतगुरु ने लफ्जों में सुनाया जा नहीं सकता, हम सारी उम्र भी देते रहें ये कर्ज चुकाया जा नहीं सकता। ये कर्ज हम कभी भी नहीं चुका सकते जो सतगुरु ने हम पर इतना बड़ा उपकार किया है। सच्चे पातशाह जिस तरह आप जी ने हम सबको जोड़ा है, इसी तरह आप जी हम सबको अंतिम श्वासों तक जोड़े रखना और जो भी आप जी को हमारे लिए सुखदाई लगता है सो ही देना। हम कुछ नहीं जानते कि हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। आप जी जिस रंग में भी हमें रखना चाहते हैं हम उस रंग में रहकर अनंत पूर्वक अपना जीवन व्यतीत करते चले जाएं। जैसी भी रजा हो तेरी राजी रहे दाता, जोड़ा है तूने जो जुड़ा रहे नाता। यही आप जी के चरणों में अरदास है। ये सच्चे पातशाह जिस तरह भी आप जी हमें चलाना चाहते हैं हम उस तरह चलते चले जाएं और जो भी आप जी हमें खाने पीने पहनने रहने के लिए दे रहे हैं इसके लिए हम आप जी का कोटिन कोटिन बार शुक्राना करते हैं। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.